अगर आप अपनी बॉडी को detox करना चाहते हैं तो इस सिंपल सी ड्रिंक से आप घर पर भी आसानी से body detox कर सकते हैं। ये ड्रिंक आपके शरीर में जमा टॉक्सिन्स को, सारी गंदगी को बाहर निकाल देगी, जिससे कि आपके लीवर, किडनी, त्वचा व आंतें स्वस्थ हो जाएँगी। जी हाँ दोस्तों समय समय पर body detox करना बेहद ज़रूरी होता है। अगर आपके शरीर की गंदगी साफ़ नहीं हो रही है तो आप कितनी भी पौष्टिक चीज़ें खा लीजिए, उसका फ़ायदा आपको मिल ही नहीं पाएगा। और जैसे ही आपके शरीर की गंदगी साफ़ हो जाती है तो आपका पाचन तंत्र बहुत ही तेज़ी से काम करने लगता है, जिससे कि पेट से जुड़ी तमाम परेशानियाँ खत्म होने लगती हैं। साथ ही वज़न घटाना या बढ़ाना आसान हो जाता है। शरीर के अंदर पहले से ज़्यादा एनर्जी महसूस होने लगती है, चेहरा साफ होने लगता है, जितने भी आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, एक्ने पिंपल्स हैं, सब ठीक होने लगते हैं और आप कई सारी समस्याओं से लेकर गंभीर बीमारियों के होने के चांसेज को ख़त्म कर सकते हो। तो चलिए जान लेते हैं इस अमेजिंग detox ड्रिंक को कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो बीटरूट लिए हैं। सबसे पहले आपने बीटरूट को अच्छे से धोकर इस तरह से छील लेना है। ये देखिए, इस तरह से छील लीजिए। दोस्तों, बीटरूट जिसे हिंदी में चुकंदर भी कहा जाता है, ये चुकंदर खून बनाने का काम तो करती ही है, ये तो आप सभी जानते ही होंगे। जिनके अंदर भी खून की कमी है उन्हें रोज़ाना ढाई सौ एम एल चुकंदर का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये शरीर के अंदर बहुत ही तेज़ी से आयरन को बढ़ाता है। इसके साथ ही चुकंदर में बीटालेन मौजूद होने की वजह से इसका रंग लाल होता है, जो कैंसर से हमारा बचाव करता है। साथ ही बीटालेन लीवर में मौजूद टॉक्सिन्स को ब्रेक डाउन करके शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। लीवर फंक्शन को बेहतर बनाता है। बीटरूट में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं जो कि आपके पेट में बाइल के प्रोडक्शन को बढ़ाकर पाचन तंत्र को मजबूत बनाने का काम करते हैं। तो ये देखिए, बीटरूट को आपने इस तरह से छोटे-छोटे पीसेज में काट लेना है। इसके साथ में दो आपने गाजर लेनी है। दोस्तों, गाजर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। इसमें होता है vitamin A, vitamin B, vitamin C, fibre काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है। इसका रोजाना सेवन करने से आंखों की रोशनी तेज होती है, क्योंकि इसमें बीटा कैरोटीन होता है जो हमारी आंखों को तंदुरुस्त रखने और इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है। इसमें मौजूद विटामिन ए शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। साथ ही लीवर से वसा को, फैट को भी कम करता है। ये कैंसर से हमें बचा कर रखता है, हार्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। और इसके साथ साथ इसमें कैलोरीज बहुत ही कम मात्रा में होती है, जिसके कारण वेट लॉस में भी काफ़ी फायदेमंद होती है। तो गाजर को भी छील कर हमने काट लिया है। इसके साथ ही तीसरी चीज़ जो ले रही हैं वो है एप्पल। एप्पल को छीलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। एप्पल में सबसे अधिक मात्रा में पोषक तत्व पाई जाती हैं। इसके गहरे रंग में फ्लेवोनॉइड होता है जो लीवर में मौजूद विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है जो आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाने में मदद करता है। काफ़ी सारा फाइबर होता है इसमें जो हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। तो एप्पल को भी हमने छोटे-छोटे पीसेज में काट लिया है। एक छोटा टुकड़ा आपने अदरक का लेना है, इसका छिलका हटा करके अलग कर लेना है। अदरक के रस के अंदर दोस्तों जिंजरोल नाम का एक नेचुरल ऑयल पाया जाता है और ये जिंजरोल के अंदर बहुत ही पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं।
अदरक खाने से आपके पेट में जो बिना पचा हुआ, अध पचा खाना है, उसको गलाने का काम करता है, जिससे कि हमारा खाया हुआ खाना जल्दी से पच जाता है। साथ ही भूख में भी वृद्धि होती है, क्योंकि अदरक का काम होता है खाने को गला करके, मोबलाइज करके नीचे की ओर धकेलना। तो अदरक हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। इन सभी चीज़ों को आपने ब्लेंडर जार में डाल लेना है। इसके साथ में आपने तीन कप पानी इसमें ऐड करना है। तो लगभग 400 से 600 ml पानी इसमें ऐड कर सकती हैं। अब इसको पीस लीजिए, एकदम फाइन पेस्ट आपने बना लेना है। ये देखिए इस तरह से अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। अब यहाँ पे एक बर्तन ले लीजिए, इसके अंदर एक बड़ी सी छलनी रख लीजिए और इसे छान लीजिए। ये जूस जो बनकर तैयार हुआ है ना दोस्तों, ये आपकी पूरी बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होगा। अगर आपको कमजोरी रहती है, थकान रहती है, तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, बाल घने लंबे बनेंगे, स्किन पे ग्लो आएगा, आंखों की रोशनी तेज होगी, कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होगा, कैंसर से बचे रहेंगे, खून की कमी हार्ट के लिए, किडनी के लिए, हर चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है ये ड्रिंक। तो आपने इस तरह से छान लेना है इसे। अब इसमें एक नींबू निचोड़ लेना है। नींबू एक प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आपके शरीर को फ्री रेडिकल से बचा कर रखता है, शरीर से गंदगी को बाहर निकालने में मदद करता है। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं और ये हमारा हेल्दी जूस बनके तैयार हो चुका है। बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन के लिए आप इसे हफ्ते में सिर्फ दो दिन यूज कर सकते हैं। अगर खून की कमी है या वेट लॉस करना चाहते हैं तो इसे रोजाना भी पी सकते हैं। तो बनाइए इसे और एक गिलास मॉर्निंग में ज़रूर पीजिए। बहुत सारी बीमारियों से आप बचे रहेंगे, खून भी बनेगा, डाइजेशन अच्छा बनेगा, हेल्थ आपकी बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.